Hey guys, welcome to my channel cubing India. तो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्यूबिंग से रिलेटेड कुछ terms जो एज अ क्यूबर आप सबको पता ही होनी चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम कुछ बेसिक terms से लेकर, जैसे कि डीएनएफ हो गया, डीएनएस हो गया, प्लस टू हो गया, और जितनी terms भी आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, इन सबसे लेकर हम कुछ ऐसी terms भी देखेंगे जो आप में ज़्यादा लोगों को नहीं पता होंगी, जैसे कि निकलास हो गया, हो सकता है इसके बारे में आपको ना पता हो, और बॉय कलर स्कीम हो गया, और अगर आपको जी बी एल एल के बारे में पता हो तो आज हम जानेंगे जी बी एफ टू एल को। तो इन सबको जानने के लिए मेक श्योर कि आप वीडियो को लास्ट तक देखो, और चलो अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको थ्री बाई थ्री क्यूब को स्पीड सॉल्व किए जाने वाले मेथड्स के बारे में पता होना चाहिए। तो सबसे ज़्यादा जो मेथड्स यूज़ किए जाते हैं उनमें आता है सी फॉप, रू और जी जी, और इन तीनों मेथड्स में से भी सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला मेथड है सी फॉप और उसके बाद है रू। और आज इस वीडियो में तो आपको इन तीनों मेथड्स का ओवरव्यू मिलेगा नहीं, क्योंकि इन सभी मेथड्स की डिटेल्ड और सेपरेट वीडियोस मेरे चैनल पर पहले से ही हैं, और अगर आप इन मेथड्स के बारे में जानना चाहते हो तो आप उन वीडियोस को देख सकते हो। तो अब बात करते हैं कुछ terms की, जैसे कि एवरेज और मीन के बीच में difference, A O five, A O twelve, raw average और काउंटिंग की। तो समझ लो मैंने कुछ सॉल्व्स किए, यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए पांच सॉल्व्स ले रहा हूँ और उन पांच सॉल्व्स की टाइमिंग कुछ इस तरीके से है। तो अगर मैं कहूँ हमें इन सभी टाइम्स का मीन निकालना है, तो उस मीन का मतलब क्या होगा? मीन का मतलब होगा कि इन सभी को ऐड करके डिवाइड करना है फाइव से, क्योंकि ये टोटल फाइव टाइमिंग्स है, और इस तरीके से हमारा मीन आ जाएगा। लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि अब हमें इन पांचों सॉल्व्स का एवरेज निकालना है, तो उस केस में क्या होगा? हो सकता है आपको ये लगता हो कि एवरेज और मीन सेम ही है, इस केस में भी हम यही करेंगे, इन सभी को ऐड करके डिवाइड बाय फाइव कर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। तो जब हम इन पांच सॉल्व्स का एवरेज निकालेंगे तो उस केस में हम क्या करेंगे, जो हमारा सबसे बेस्ट टाइम होगा और जो हमारा सबसे वर्स्ट टाइम होगा, उन दोनों को हटा के जो बचे हुए तीन टाइम्स होंगे उनका मीन कैलकुलेट करेंगे, मतलब उन तीनों को ऐड करके डिवाइड बाय थ्री करेंगे, तो तब जो हमारा नंबर आएगा वो होगा हमारा एवरेज ऑफ फाइव, मतलब इन पांचों का एवरेज। तो ये डिफरेंस होता है एवरेज और मीन के बीच में। तो इसी के साथ आपको ए ओ फाइव और ए ओ ट्वेल्व का मतलब भी समझ आ गया होगा। ए ओ फाइव मतलब एवरेज ऑफ फाइव। जैसे इस केस में हमने अभी जो निकाला वर्स्ट और बेस्ट टाइम को हटा के, तो वो था हमारा ए ओ फाइव, क्योंकि वो हमारे पाँच सॉल्व्स का था टोटल। इसी तरीके से ए ओ ट्वेल्व होता है, मतलब बारह सॉल्व्स का एवरेज हो गया, A O fifty, A O hundred, बहुत सारे हो सकते हैं। और एवरेज निकालते हुए जब हमने अपने वर्स्ट टाइम और बेस्ट टाइम को निकाल दिया था, तो जो हमारे बचे हुए तीन टाइम्स थे जिनका हमने मीन निकाला था, तो उन तीन टाइम्स को बोलते हैं काउंटिंग। और जो हम मीन निकालते हैं उसको हम अपना रॉ एवरेज भी बोल सकते हैं, क्योंकि उसमें हम बेस्ट टाइम और वर्स्ट टाइम को निकालते नहीं हैं। अब हम कुछ स्पेशल ऐसे एल्गोरिथम देख लेते हैं जिनको हमने कुछ नेम दे रखा है। उससे पहले आपको एल्गोरिथम का मतलब ही पता होना चाहिए। तो ये कुछ सीक्वेंस ऑफ टर्न्स होते हैं जो हम क्यूब में लगाते हैं कुछ पार्ट्स को सॉल्व करने के लिए। और एल्गोरिथम की शॉर्ट फॉर्म होती है ए एल जी एल्ग। वैसे मैं कभी कभी एल्गो भी बोल देता हूँ, लेकिन इसकी शॉर्ट फॉर्म मेनली एल्ग होती है। और जो मैंने आपको एक टर्म बताई थी निकलस, निकलस या निकलास कुछ भी बोल लो, वो भी अभी आएगी। तो हमारा जो ये एल्गोरिथम है R U R prime U prime, हमने इसका नाम रखा हुआ है सेक्सी मूव। और हमारा एक और चार मूव का एल्गोरिथम होता है R prime F R F prime, हमने इस एल्गोरिथम का भी नाम रखा हुआ है स्लेज हैमर। और इस ओ एल एल को सॉल्व करने के लिए जो एल्गोरिथम लगाया जाता है इसका भी एक नाम है जो है सून।
और जो मैंने आपको एक टर्म बताई थी निकलस करके, वो भी एक एल्गोरिदम का ही नाम है, जो कि ये है R U prime L prime U R prime U prime L U. तो ये एल्गोरिदम क्या करता है, इन तीनों कॉर्नर्स को क्लॉकवाइज रोटेट कर देता है। तो हो सकता है आपको इस एल्गोरिदम के बारे में पहले ना पता हो, क्योंकि हम इसको ज़्यादा यूज़ भी नहीं करते, ये मेनली बिगनर मेथड में ही शायद यूज़ होता है, तो इसलिए हो सकता है कि आपको इसके बारे में पहले ना पता हो कि इसका भी कोई नेम होता है। और जितने भी ऐसे एल्गोरिदम्स होते हैं जिनमें हम खाली दो लेयर्स को मूव करते हैं, उन्हें हम कहते हैं टू जेन। मतलब जैसे कि ये एल्गोरिदम है यू पर्म का, अगर मैं आपको इस एंगल से करके दिखाऊँ या फ्रंट एंगल से करके दिखाऊँ, तो जो भी हम एल्गो यूज़ करते हैं उसमें हम सिर्फ राइट लेयर और अप लेयर को मूव करते हैं। देखो जैसे कि इसको सॉल्व करने के लिए अगर मैं यहाँ से सॉल्व करूँ तो ये एल्गोरिदम लगेगा। तो इस केस में क्या हुआ, हमने पूरे एल्गोरिदम में सिर्फ दो लेयर्स को मूव किया। तो ऐसे एल्गोरिदम्स को हम बोलते हैं टू जेन। तो ऐसे बहुत सारे एल्गोरिदम होते हैं, मेनली जो टू जेन एल्ग्स होते हैं उसमें हम सिर्फ राइट और अप लेयर्स को ही मूव करते हैं। अब हम देखते हैं टर्म को जो है ए यू एफ। तो ए यू एफ के फुल फॉर्म होती है एडजस्ट यू फेस। तो अगर मैं आपको इस केस का एग्जांपल लेकर समझाऊं तो अगर हम नॉर्मली इसको सॉल्व करेंगे तो हम क्या करेंगे, हमें पता है ये हमारा ए पर्म है, इसमें हमें ए पर्म का एल्गोरिदम लगाना है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको इस तरीके से अलाइन कर लेंगे और क्यूब को रोटेट करेंगे, फिर उसके बाद अपना एल्गोरिदम लगाएंगे। लेकिन ये सही तरीका नहीं होता है। हमें क्या करना चाहिए, पहले नॉर्मली एल्गोरिदम लगा लेना चाहिए और एल्गोरिदम लगाने के बाद हमें you face को एडजस्ट कर लेना चाहिए, जिसको हम बोलते हैं ए यू एफ। मतलब हमने पहले क्या किया था, पहले क्यूब को रोटेट किया था, उसके बाद हमने एल्गोरिदम लगाया था। लेकिन हमें नॉर्मली करना क्या चाहिए, पहले एल्गोरिदम लगा लेना चाहिए, उसके बाद करना चाहिए ए यू एफ, मतलब you face को एडजस्ट। और इसका मेनली ओ एल एल और पी एल एल में यूज़ करते हैं। पूरा क्यूब को रोटेट करने की जगह हम you face को मूव करते हैं। अब हम देखते हैं कुछ पेनल्टी terms जैसे कि D N F, D N S और प्लस टू। तो डी एन एफ की फुल फॉर्म होती है did not finish और डी एन एस की फुल फॉर्म होती है did not start. और प्लस टू में क्या होता है कि हमारा जो भी सॉल्व का टाइम आया उसमें हम दो सेकंड ऐड कर देते हैं। मतलब समझ लो अगर मेरा सॉल्व टाइम आया बीस सेकंड का, तो बीस सेकंड में अगर ये पेनल्टी लगेगी प्लस टू की, तो उस केस में मेरा जो टाइम है वो ट्वेंटी टू सेकंड्स का माना जाएगा। तो ये तीनों जो पेनल्टीज हैं ये अलग अलग केसेज में लग सकती हैं। मैं आपको कुछ केसेस बता देता हूँ। तो जैसा कि हमें पता है कि जब क्यूब हमारा स्क्रैम्बल्ड होता है तो हमें उसको इंस्पेक्ट करने के लिए पंद्रह सेकंड मिलते हैं। मतलब कि उन पंद्रह सेकंड में हम ये देख सकते हैं कि शुरुआत के कुछ मूव्स हमें क्यूब में क्या लगाने हैं। तो जैसा कि हमें पता है कि पंद्रह सेकंड से हमें कम का ही टाइम लेना होता है। अगर हमने पंद्रह से सत्रह सेकंड के बीच में टाइम लिया तो उस केस में हमारी ये प्लस टू वाली पेनल्टी लगती है। और इसमें क्या होता है तो आपको पता ही है कि जब हम अपना सॉल्व पूरा कर लेंगे तो उसके बाद जितना भी हमारा टाइम आएगा उसमें दो सेकंड और ऐड हो जाएंगे। और जब हम अपने इंस्पेक्शन में सत्रह सेकंड से भी ज़्यादा का टाइम ले लेते हैं तो उस केस में हमारी पेनल्टी लगती है डी एन एफ की। मतलब उस केस में कोई टाइम नहीं देखा जाए, सिर्फ डी एन एफ बोला जाता है उस केस को। और ये पेनल्टीज हमारे क्यूब को सॉल्व करने के बाद भी लगती हैं। तो जैसा कि हमें पता है कि क्यूब को सॉल्व करने के बाद हमें टाइमर को स्टॉप करना होता है। तो समझ लो हमने पूरा क्यूब सॉल्व करके फिर टाइमर को स्टॉप किया, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ केसेस होते हैं जैसे कि हमारा क्यूब इतना है और उसके बाद हमने टाइमर को स्टॉप किया, तो उस केस में हमारी पेनल्टी लगती है। तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कौन सी केसेस में हमारा जो क्यूब है वो सॉल्व माना जाता है। आप सिंपली ये देखो कि ये वाली जो लाइन है और जो ये वाली लाइन है, अगर ये दोनों एक दूसरे के ऊपर तक हैं तो इस केस तक भी हमारा क्यूब सॉल्व माना जाता है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक कहीं भी हमारा क्यूब हो ये हमारा सॉल्व माना जाएगा। तो अगर आपने क्यूब को ऐसे ही रख के टाइमर रोक दिया तब भी हमारा क्यूब सॉल्व माना जाएगा और कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। लेकिन अगर हमारी ये लाइन क्रॉस कर गई और आपने तब टाइमर स्टॉप किया तो उस केस में हमारी पेनल्टी लगेगी जो होगी प्लस टू की, मतलब जो भी आपका टाइम आया उसमें दो सेकंड्स ऐड हो जाएंगे। और इसी तरीके से अगर आपने ऐसे टाइमर रोका तब भी प्लस टू की पेनल्टी लगेगी, इस तरीके से रोका तब भी प्लस टू की पेनल्टी लगेगी। तो कुल मिला के बात यह है कि अगर आपने क्यूब को तब रोका जब सिर्फ एक मूव लगना हो सॉल्व होने के लिए, तो उस केस में हमारी पेनल्टी लगती है प्लस टू की। और अगर आपने क्यूब को कुछ इस केस में रोका जिसमें हमारे एक से ज़्यादा मूव लगेगा सॉल्व होने के लिए, तो उस केस में हमारी पेनल्टी लगती है डी एन एफ की। डी एन एफ मतलब did not finish, मतलब उस केस में यह माना जाएगा कि हमारा क्यूब सॉल्व ही नहीं हुआ। अब हम बात करते हैं बॉय कलर स्कीम की। इसको हम ऑफिशियल कलर स्कीम भी बोलते हैं या फिर हम इसको अमेरिकन कलर स्कीम भी बोल सकते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि क्यूब में हमारे छह फेसेस होते हैं और हमारे छह कलर्स होते हैं, white, yellow, orange, red, blue और ग्रीन। तो हमारे पर्टिकुलर कलर स्कीम सेट हो रखी है कि येलो के अपोजिट में एकदम वाइट रहेगा, ऑरेंज के अपोजिट में रेड रहेगा, ग्रीन के अपोजिट में ब्लू रहेगा और किसी एक कॉर्नर पे ब्लू, ऑरेंज और येलो क्लॉकवाइज डायरेक्शन पे होंगे। तो इस कलर स्कीम को हम बोलते हैं boy colour scheme, American colour scheme या फिर ऑफिशियल कलर स्कीम। तो अब हम देखते हैं जी बी एल एल और Z B F two L को। तो जी बी एल एल के बारे में तो आपको पता ही होगा, इसकी जो फुल फॉर्म है ये तो मैं बिल्कुल भी नहीं लेने वाला, आपको स्क्रीन पे दिख जाएगी, बोलनी थोड़ी हार्ड है। तो जी बी एल एल बहुत सारे एल्गोरिथम्स का सेट है और इनमें क्या होता है, हमारे लास्ट लेयर में जब ये चारों एजेस ओरिएंट हो जाती हैं तो जितने भी हमारे केस बनते हैं ना वो सारे केसेस इस एल्गोरिथम के सेट में हैं। तो कुल मिला के जब भी हमारे लास्ट लेयर में चारों एजेस ओरिएंट होंगी, मतलब चारों एजेस के टॉप पे येलो होगा, तो सिर्फ हमें एक एल्गोरिथम लगाना होगा और हमारा पूरा क्यूब सॉल्व हो जाएगा। तो इसमें हमें बहुत सारे एल्गोरिथम्स याद करने पड़ते हैं, बस एक ही सिचुएशन होती है कि ये चारों एजेस ओरिएंट होनी चाहिए। जैसे इसमें भी ये चारों ओरिएंट हैं, इसमें भी ये चारों ओरिएंट हैं, तो ऐसे जितने भी केसेस होते हैं सब में बस एक एल्गोरिथम लगेगा और हमारा क्यूब सॉल्व हो जाएगा। यही हमारा जी बी एल एल। तो हमारा Z B F two L क्या होता है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जी बी एल एल में हमारी एक सिचुएशन होती है कि हमारे चारों एजेस ओरिएंट होनी चाहिए। तो Z B F two L में क्या होता है, जो हमारा लास्ट पेयर होता है इसको हम कुछ इस तरीके से इंसर्ट करते हैं कि हमारे जो लास्ट लेयर की चारों एजेस है वो सारी ओरिएंट हो जाए और हमारा ये जो केस है ये जी बी एल एल में सेटअप हो जाए। तो अब आपको समझ आया कि Z B F two L का क्या मतलब होता है। Z B F two L में लास्ट में कोई भी केस हो सकता है, उसका एक ऐसा एल्गोरिथम होगा जो हमें मदद करेगा जी बी एल एल में सेटअप करने में। तो बस दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आज की वीडियो में आपने कोई एक भी टर्म ऐसी देखी हो जो आपको पहले नहीं पता थी और अब आपको पता लग गई हो, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर अब आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thankx For Watching, bye.